तो fail game family, Roman Reigns और John Cena के ultimate power test के बाद आप में से बहुत लोगों ने guess कर लिया था और comment करके बोला भी कि अब तो Brock Lesna का भी ultimate power test होने ही वाला है तो जिसने जिसने ऐसा guess कर लिया था ना पहले तो अपने लिए एक जोरदार ताली बजा लो भाई और देख लेना आसपास कोई हो नहीं वरना वो हो सकता है कि सोचे कि लड़का बावला होगी अपने लिए ताली क्यों बजा रहा है और जैसे आप लोगों ने रोमन और सीना के अल्टिमेट पावर टेस्ट में देखा अगर अगर अपने रोमन और सीना का अल्टिमेट पावर टेस्ट नहीं देखा है तो मैं अब स्पोईलर देने वाला हूँ तो मैंने प्लेलिस भी बना लिए तो आप उसको देख लेना अगर अभी तक नहीं देखा है तो याद है न, रोमन और सीना अपने ultimate power test में successful नहीं हो पाई थे रोमन तुभाई almost जीती गए थे लेकिन रॉक ने कांड कर दिया था 3 on 1 करके बहुत ही बयांकर कांड तब आई मैं भूल नहीं सकता लेकिन क्या आज ब्रॉक लिसना अपने ultimate power test में जीत पाईंगे 100 वले सीना तो at least मैं बोलता हूँ कि 3-4 finisher लगना चाहिए eliminate होने से पहले क्या तब लगेगे कि 100 है सीना का सीना थोड़ा समल कर beast incarnate से समल कर क्योंकि ये वही beast incarnate है याद है ना सीना को बहुत मारा था बाई रियल लाइफ में और सीना का title भी जीतिया था जब ब्रॉक लेसना अपने उफान पे जाने वाले थे WWE में अगर आपको याद होगा तो Undertaker के streak नया नया तोड़ा था ब्रॉक ने और उसके बाद सीना की धच्ची उड़ा थी भाई वो मैच को जादे ही ultimate था ब्रॉक के career का मला अगर आप ब्रॉक के fan हो तो आपको वो मैच तो यादी होगा full on domination और मैं भी नहीं भूल सकता आप मैं सीना को इस टाइम fan था मैं चाहता था कि ब्रॉक खार जाए लेकिन ब्रॉक ने मेरी और कितने सीना फैंस की उमीदों पर पानी फेर दिया था one-sided मैच दिखा कर और उस दिन की बाद से मैं ब्रॉक का भी fan होने लगा था उस दिन की बाद से नहीं actually मैं ब्रॉक का fan बना पता है कब से जब सीना वसेस ब्रॉक वसेस सेथ हुआ था ना और ब्रॉक उस दिन मतला भाई फिनीशर पर फिनीशर खाय जा रहे और खड़े हुए जा रहे ब्रॉक को स्ट्रेचर से भेजना पड़ा फिर भी ब्रॉक आकर जीत कहते तो उस दिन से मैं फैन बना था ब्रॉक का स्ट्रेचर लगा दिया है लेकिन ब्रॉक की एक फिनीशर में कहा जाएगी है इतना जल्दी ऐलिमिनेट नहीं होगे लेकिन रेजिलेंस चली गई है चलो सीना स्टार्टिंग में आज अच्छा खेल रहे है ब्रॉक की रेजिलेंस चीनली ब्रॉक को लेकिन इतने जल्दी रेजिलेंस यूज नहीं करना चाहिए था चलो सूपलेक सिटी स्टार्ट हो गया है सीना रिवर्स करना चाहिए कोई बात नहीं स्टन्ड मत हो ना सीना बस ब्रॉक से समल के चील की तरह नजरे रखे में लगा दिया कमूरा लोग एक फिनिशर एक फिनिशर तो ब्रॉक को भी दिया था कहां इलिमनेट होते हैं ब्रॉक लिसना सीना क्यों चले गए हंडर्ड था सीना का टू क्या आई एट यू तेरे सीनों के साथ क्यों ऐसे करते हो सीने में मेरा दर्द होने लगता है सीना की ये मार देखकर मेरे भाई क्यों एक फिनिशर में इलिमनेशन ब्रॉक भी तो नहीं हुए ब्रॉक को तो लगाया है ब्रॉक की रिजिलेंस भी चली गई सीना के साथ ये बेट बॉक क्यों है अंडर्ड था सीना का ब्रॉक अपने अल्टिमेट पावर टेस्स में जीत सकते है क्योंकि तीन तीन ब्रॉक बचे है पर दिक्कत ही है कि सामने रोमन और रॉक भी है रॉक याद है ना अल्टिमेट पावर टेस्स की दिन को जादा ही खतरनाक हो जाते है रॉक 3-on-1 Roman के साथ कर दिया था तो सुचो Brock के साथ क्या करेंगे और आज फिर Rock को टैग नहीं मिला उस दिन भी Rock को टैग नहीं मिला था और लास्ट में Rock ने आगे कुछ जादा ही धमाल कर दिया था Back to Back Elimination वो मैश तो भाई आपको देखना ही चाहिए भली आप Roman के फैनों रॉक के फैनों लेकिन काफी शौकिंग मैश था अगर नहीं देखा है तो यह Power Test अराम से Brock जीत सकते हैं अगर एक और Elimination कर दिया थो क्योंकि ना दो दो Brock को देख रो फुल हेल्थ है 2003 वाले Brock की और Cowboy Brock लिसना की फुल हेल्थ है भाई वो लोग आई भी नहीं है तो अगर एक और Elimination कर दिया वो भी खास करके Roman का और Roman की Body Orange हो गई भाई उतना तो मार नहीं खहते Roman अज Brock पुरे मूड में है कि आज चलो Ultimate Power Test Roman और सीना तो नहीं जीत पाए मैं जीतूँँगा सहिए Brock टैग दे तो टैग दे तो मांग रहे 2003 वाले Here comes the pain Ring में pain आना चाहरा है लेकिन Brock पता नहीं क्या कर रहे टैग नहीं दिया Brock ने Peace Incarnate या सीना तो finisher finisher भी देखे गए थे Roman गिल 18 लगाना चाहिए था Roman एकाद Elimination स्टार्ट करो वरना ये Ultimate Power Test Roman तो नहीं जीत पाए Brock जीतने वाले है अच्छा यहां पर Ultimate Power Test दूसरे को नहीं जीतने में भी मज़ा है तो समझ लो Roman तो नहीं जीत पाए तो Roman के मन में होगा ना कि Brock को भी जीतने नहीं दोगा तो जब कोई जीते गए ही नहीं तो सब हार गए तो सब equal है ट्या Roman ने दोनों Brock को रोकने का ट्राई किया लेकिन दोनों ने मार दिया पर Roman भी कम नहीं जब तक attack नहीं कर ले थे माने के नहीं Roman बीस्ट इनकानेट फीछे से आएंगे और finisher ही लगाएंगे Roman जल्दी target change कर लिया Roman ने Brock अच्छा खेल रहे है हराम से आज जीत सकते अपना ultimate power test बस tag दे दो Brock अच्छा खेलने का मतलब ये भी है कि time पे tag देना है देख लो इतना अच्छा मौकत attack देने का ओए गई Roman शायद पर Roman एक finisher नहीं Roman बच गए Roman बच चुके है F5 लगता तो Roman eliminate हो सकते थे F5 में भी double reversal आ चुका है जोकि 2K22 में नहीं था लेकिन 2K23 ने पता नहीं क्या फूक के ये game बनाया क्योंकि इसमें Brock के finisher में भी double reversal दे दिया है ये भाई ये 2K को हिंदी नहीं न समझ भाती है I hope कि समझ भाई नहीं हाँ है वसा मेरा channel उड़ाते है बोलें कि बहुत बेस्टी करता है ये एक तो तुकी के game पे channel बनाया हुआ है और उसी पे बेस्टी करते रहता भाई इसी लिए तो बेस्टी करते है क्योंकि हिंदी नहीं समझ भाती है अब लोग भी करो एक Brock को eliminate कर दिया 2003 वाले Brock का एक spear में रोमन ऐसा के spear लगा दिया था भाई अज क्या हो रहा है एक एक finisher वाला कोटा क्यों हो रहा है सब के साथ एक Brock मतलब वो तो अभी ही आये थे नहीं Brock के साथ भी गलत हुआ भाई ये मुझे मंजूर नहीं है चाहे सीना के साथ हो चाहे Brock के साथ हो चाहे रोमन के साथ हो एक finisher में कोई eliminate नहीं होना चाहिए बात अब फिर बराबनी पे आच चुकी ये Brock अराम से जीत रहे थे लेकिन देखो एक Brock पिटे में एक रोमन पिटे में एक Brock और एक Brock दोनों की health बहुत है पर आज हमने देख लिया कि अल्मोस फुल health से भी कुछ है नहीं होता है बाई जब किस्मत फराब हो Brock यसना आते के साथ एक स्पियर में कैसे चलेगा बाई John Cena तो थोड़े बहुत मार भी खाय वेते लेकिन Brock तो कुछ मार नहीं खाय थे Brock को eliminate नहीं होना चाहिए था Brock के साथ भी गलत हुआ भाई पता नहीं 2K नहीं नहीं अपडेट ला रहा है इस अपडेट्स में क्या हो रहा है कि लोग एक एक सिनिशर में eliminate हो जा रहा है कल पता चला है एक एक पंच में eliminate होने लगे 2K प्लीज नहीं अपडेट लो एक और फिनिशर रोमन भी eliminate हो सकते है अगर रोमन चले गहना फिर Rock 2-on-1 तो करी सकते है भाई Rock ने 3-on-1 भी करा था प्लस कि Rock के पास full health है रोमन जा रहे टैग देने दे दो रोमन थोड़ा जल्दी जोग टैग देने तना अच्छा मौका मिला था रोमन अल्मोस चले गहते होट टैग दे देना चाहिए था होट टैग में क्या हो था कि आदबी उड़ के टैग दे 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 था फिर सामने वाला कुछ कर भी नहीं पाता है लेकिन होट टैग दे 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 रोमन ने late कर दिया अब double team up होगा कॉबब़ ब्रोक लेसना भाई दो-दो फिनिशर प्लस एक सिगनेचर ये ब्रोक का आना रोमन के लिए सही साइन नहीं है एक फिनिशर और रोमन एलिमनेट हो सकते है रेजिलेंस तो चली गिलिटीन लगा थी अभाई ये हद वाले ब्रोक लेसन है भाई रोमन का फिनिशर भी चीन लिया रेजिलेंस भी गई और गिलिटीन भी लगा थी ये बहुत बड़े है ब्रोक फतरनाख चीज़ है एक और फिनिशर डेफिनेटली अब तो गया भाई रोमन रोमन टैग दे दो अगर सर्वाइफ करना है ये मैच हाँ बहुत अच्छा रोमन चलो अच्छा करा टैग देकर कम से कम सर्वाइफ तो करेंगे रोमन टू अन टू का मैच रहेगा रोक वस्स ब्रोक इन दोनों की हेल्थ बहुत बची भी थी अब इन दोनों की भी हेल्थ खतम होगी दोनों के पास दो दो फिनिशर और ब्रॉक का मूफ थीफ खतम हो गया है लेकिन रेजिलेंस है अर ब्रॉक टैग नहीं देना चाहिए था गलत वाले ब्रॉक को टैग दे दिया क्योंकि इनके पास जादा हेल्थ है नहीं बीस्ट इनकानेट एफ फाइव लगाने जा रहे है और लगा दिया अरे लगा दिया भाई खतरनाक एलिमनेट होते होते ये वले प्रॉक लगता है कि रॉक को एलिमनेट कर देगी रोप पकड़ लिए रोप थोड़ा समालगी के पकड़ा करो क्योंकि अगर कभी-कभी रेफरी नहीं न देखता है तो रोप पकड़ने वाला आदमी किक आउट नहीं करता है और वो चला जाता है एक दो बार हो चुका है खास करके मेरे साथ तो करियर मोड में हुआ था एक और F5 बैक टू बैक दो F5 लगा दिया रिवर्स भी नहीं और रोप एलिमनेट नहीं हुए चलो डीक है दो फिनिशर में ऐसे भी कोई एलिमनेट नहीं होता है अगर उसका ओवरॉल 95 प्लस हो तब तो वो एलिमनेट नहीं होता है वो तो आजका लिक एक फिनिशर में लोग जाने लगें बैक टू बैक तीन F5 लगाने वाले थे ब्रॉक इसका बतला रोक लिपाएगी या उससे पहली एलिमनेट हो जाएगी काफी क्लोस कॉल मैच चल रहा है पता है समझ में नहीं आ रहा है किसकी टीम जीतेगी जिसका भी एक प्लेयर एलिमनेट हुआ न उसकी टीम आभार जाएगी इस पॉइंट पहुंच गया है मैच ब्रॉक को फिनिशर देने का मौका मत देना क्या होने वाले है और रोमन गये रोमन पोस नहीं बारता चाहिए था अल्टिमेट पावर टेस्स जीतने में न ब्रॉक के रास्ते में सिर्व रॉक खड़े है ब्रॉक वसिस रॉक यह लाइफ में हुआ तो तो उसमें रोक हार गयते बदला ले पाएंगे कि आज एक रोक बॉटम में कुछ होगा नहीं सर्थ दो तीन लगा और चार लगा और तब ब्रॉक लेसन का जाकर कुछ होगा रेजिलेंस भी नहीं गई ब्रॉक के लेकिन बॉटी लाले एक और फिनिशल लगाते तो शायद ब्रॉक लेसना एक इलिमनेट हो सकते है लेकिन उसके बाद भी एक और ब्रॉक बच जाएगी ब्रॉक का ये मैच जीता हुआ है रॉक ने लेकिन रोमन का भी भाई खराब कर दिया था अल्टिमेट पावर टेस्क और ब्रॉक लेसना का भी खराब करने का सोचे रह लो भाई गए, ब्रोक गए, नहीं गए रेजिलेंस तो गई, रेजिलेंस गई रेजिलेंस जा चुकी है पीस्ट इन कानेट बचाने क्यों नहीं आ रहे रेजिलेंस बचा सकते थे पता है एक और फिनिशर ये लगा तब तो डिफिनेटली, ऐलिमनेट है बैक टू बैक, तीन रोक बोटम दो का पतला ले लिया, इलिमनेट हो गए एक ब्रोक, एक रोक रोक आज फिर खराब करने वाले एक और आदमी का अल्टिमेट पावर टेस्ट, रोमन के बाद ब्रोक आ जाओ, और ये बीस्ट इन कानेट सो पहली से बहुत मारख है में याद है उस दिन कैसे रोक जीते थे स्पाइन बस्टर से जीते थे ना और आज फिर से स्पाइन बस्टर है रोक के पास कभी भी स्पाइन बस्टर लग सकते है ब्रोक थोड़ा समल कर ब्रोक के पास signature finisher भी नहीं Ultimate Power Test मुझे लग रहा है कि भाई Brock का fail होने वाला है Rock फिर से एक और आदमी का आज fail करने वाले 2 on 1 करके जीत गए गए Spine Buster kill खतम गए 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 Pinfall हो सकता है Pinfall का आओ Pinfall हो सकता है बहुत मार खा चुके है Resilience भी नहीं है खतम Rock ने एक पर फिर से शॉक कर दिया Ultimate Power Test खराब करके इस बारी Brock लेसर का ये Ultimate Power Test जीस दिन भी होता है उस दिन Rock को क्या हो जाता है समका खराब करते जा रहे Ultimate Power Test खतरना है का भी बन गया है भाई Rock एक काम कराऊ आप लोग प्लेलिस में जो वीडियो मिस्स कर दियो उसको देख लेना और मैं मिलता हूँ नेक्स वीडियो में तब तक के लिए टाटा टेक किया रॉकी जोपी और वीडियो को लाइक कर लेना टाटा